बावल क्षेत्र के गांव खण्डोडा पिस्तौल दिखाकर सेल्समैन से नकदी लूटने के मामले में चार आरोपी गिरफ्तार। पुलिस अधीक्षक रेवाड़ी श्री गौरव राजपुरोहित के दिशा निर्देशन में कार्य करते हुए अपराध शाखा दो धारूहेड़ा व थाना बावल पुलिस ने संयुक्त कार्यवाही करते हुए गांव खण्डोडा के राज फिलिंग स्टेशन पर सेल्समैन को पिस्तौल दिखाकर नकदी लूटने के मामले में चार आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार किए गए आरोपियों की पहचान यूपी के जिला शामली के गांव कैडी निवासी आकाश, गांव शेखपुर निवासी गौरव व गांव खण्डोडा निवासी विपिन व हिमांशु के रूप में हुई है। जांचकर्ता ने बताया कि राजस्थान के जिला कोटपुतली के गांव सिरियानी निवासी हीरालाल ने अपनी शिकायत में बताया कि वह राज फिलिंग स्टेशन गांव खण्डोडा में बतौर सेल्समैन काम करता है। दिनांक 9 जुलाई की शाम को एक स्विफ्ट कार में सवार होकर आए चार युवकों ने अपनी गाड़ी में दो हजार रुपये का तेल डलवाया तथा आरोपी उसको पिस्तौल दिखाकर उसकी जेब सात बटा आठ हजार रुपये की नकदी लूट कर ले गए, जिस पर पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ थाना बावल में लूट का मामला दर्ज करके जांच शुरू की थी। जो जांच के बाद अपराध शाखा दो धारूहेड़ा व थाना बावल पुलिस ने संयुक्त कार्यवाही करते हुए शुक्रवार को मामले में चार आरोपी यूपी के जिला शामली के गांव कैडी निवासी आकाश, गांव शेखपुर निवासी गौरव व गांव खण्डोडा निवासी विपिन व हिमांशु को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने आरोपियों को पेश अदालत करके पूछताछ के लिए तीन दिन के पुलिस रिमांड पर लिया है।